सबसे पहले आप यहाँ पर देखें कि अगर व्यक्तिगत खाता हो तो लेने वाले खाते उधार होता है और देने वाले खाते जमा हो जाता है। ये आप नियम याद रखेंगे तो अकाउंट आपके लिए इजी हो जाएगा। फिर माल संपत्ति खाता हो तो आए तो उधार, जाए तो जमा। फिर उपज खर्च खाते में होता है, खर्च या नुकसान हो तो उसको उधार करते हैं और उपज या लाभ हो तो उस खाते को हम जमा करते हैं। ये नियम आपको याद रखने हैं। तो अब हम करेंगे क्वेश्चन नंबर फोर। आपको इस प्रकार टेबल बनानी है। क्रम संख्या, व्यवहार लेने वाला व्यक्ति, माल संपत्ति, आय, नुकसान या खर्च हो तब देने वाला व्यक्ति, एक दो तीन ये उधार के हैं और ये तीन, एक दो तीन ये जमा के हैं। देने वाला व्यक्ति, देने वाला व्यक्ति, माल संपत्ति खाते और उपज लाभ हो तब। ओके, तो पहला है पचास हज़ार रोकड़ लाकर धंधा शुरू किया। तो यहाँ पर हम रोकड़ लेकर आए हैं तो रोकड़ आया है, आए तो उधार। रोकड़ संपत्ति है, जो संपत्ति आई है उसे हम उधार करते हैं, आए तो उधार, जाए तो जमा। रोकड़ आया है तो रोकड़ खाते उधार, इसे माल संपत्ति खाने में लिखेंगे। ओके, फिर देने वाला व्यक्ति मालिक है, खाते देने वाला व्यक्ति मालिक है, लेकिन मालिक खाते नहीं लिखते हैं, उसकी जगह हम पूंजी खाते लिखते हैं क्योंकि ये हमारे धंधे के लिए पूंजी है, तो पूंजी खाते जमा लिखेंगे। दूसरा है दस हज़ार रुपये की जसलीन के पास से लोन ली, तो लोन ली है तो रोकड़ आया है, रोकड़ संपत्ति है, आए तो उधार, तो रोकड़ संपत्ति खाते उधार है और देने वाला व्यक्ति है तो व्यक्तिगत खाता, जसलीन से लोन ली है, व्यक्तिगत खाते में देने वाला व्यक्ति जमा होता है। तो लोन जसलीन ने दी है इसलिए इस खाते को जमा कर देंगे। तीसरा है तीस हज़ार रुपये देकर बैंक में खाता खुलवाया, तो बैंक में पैसा गया है तो बैंक खाते उधार हो जाएगा, है ना। बैंक में आया है पैसा तो आए तो उधार, और रोकड़ बैंक में गया है तो रोकड़ हमसे गया है, जाए तो जमा, तो रोकड़ गया है तो रोकड़ खाते जमा। ओके, और बैंक खाते में गया है तो बैंक खाते उधार। ओके, नेक्स्ट है आठ हज़ार रुपये में कंप्यूटर खरीदा, तो कंप्यूटर संपत्ति है, संपत्ति आई है, आए तो उधार, तो संपत्ति वाले खाने में लिखेंगे कंप्यूटर खाते उधार। हमसे गया है रोकड़, तो रोकड़ खाते जमा, जाए तो जमा, रोकड़ संपत्ति है। नेक्स्ट है एक हज़ार रुपये की स्टेशनरी खरीदी, तो इसमें लिखेंगे स्टेशनरी खर्च खाते उधार। ओके, यहाँ पर ध्यान रखना है स्टेशनरी संपत्ति नहीं है, क्योंकि रोज़ रोज़ का जो लेखा जोखा करना हो उसके लिए हम इसका खर्चा करते हैं, इसलिए खर्च हुआ है तो खर्च या नुकसान हो तो नुकसान खर्च खाते तो उधार। ओके, यहाँ पे गलती से लिख दिया है, ये उधार होना चाहिए, उधार। ओके, ये उधार है, ठीक है। और हमसे रोकड़ गया है तो रोकड़ संपत्ति है, जाए तो जमा, इसलिए रोकड़ खाते जमा कर देंगे। अगला है बीस हज़ार की खरीदी की, तो खरीद खाते उधार, जो भी वस्तु खरीद कर लाए हैं, है ना, लाए हैं तो हमारे पास कुछ आया है तो आए तो उधार। ओके, वो हमारी संपत्ति है, इसलिए माल संपत्ति खाने में लिख देंगे खरीद खाते उधार। और रोकड़ गई है, जाए तो जमा, इसलिए रोकड़ खाते जमा, रोकड़ संपत्ति है। ओके, अगला है तीस हजार की रमन के पास से खरीदी की, तो खरीद खाते उधार। अब रमन से खरीदी की है तो व्यक्तिगत खाता हुआ, ओके, रमन हुआ तो देने वाला व्यक्ति जमा होता है। नेक्स्ट है पंद्रह हज़ार का माल अट्ठाईस हज़ार में बेचा, तो हमारे पास रोकड़ आया है, आए तो उधार, माल बेचेंगे तो रोकड़ आएगा ही, माल संपत्ति खाने में रोकड़ खाते उधार। और बेचने से हमें लाभ हुआ है, हमें कितने का लाभ हुआ है वो नहीं देखना है, तो हमने माल बेचा है, जाए तो जमा, तो बिक्री माल खाते जमा। ओके, नेक्स्ट है आठ हज़ार का माल पंद्रह हज़ार में नीला को बेचा, तो यहाँ आठ हज़ार का माल है, पंद्रह हज़ार में बेचा है, नीला को बेचा है तो नीला के पास आया है, आए तो उधार, तो नीला खाते उधार, लेने वाला व्यक्ति उधार होता है व्यक्तिगत खाने में, और बेचा है तो बिक्री खाते जमा, जाए तो जमा, ओके। बिक्री खाते या लाभ, देखो यहाँ पर लाभ हुआ है, ठीक है, तो लाभ खाता जमा हो जाएगा। नेक्स्ट है दो हज़ार का माल रमन को वापस किया, हमने माल खरीदा था तो हमने उसको वापस किया है। अब लेने वाला व्यक्ति रमन है, रमन के पास आया है, आए तो उधार, तो व्यक्तिगत खाते में आएगा। लेने वाला व्यक्ति रमन है तो रमन खाते उधार। फिर यहाँ पर आएगा माल संपत्ति हमारे से गई है, ओके, जाए तो जमा, तो खरीद माल वापसी खाते जमा, जमा कर देंगे। नेक्स्ट है पंद्रह हज़ार का माल खरीदा, नीला ने वापस किया है, पंद्रह हज़ार का माल, पंद्रह हज़ार का माल खरीदा, नीला ने वापस किया है, ओके, नीला ने वापस किया तो माल हमारे पास आया है, आए तो उधार, माल हमारी संपत्ति है इसलिए उधार हो जाता है और देने वाला व्यक्ति है नीला, ओके, तो देने वाले के खाते जमा हो जाएगा। नेक्स्ट है 500 लारी भाड़ा चुकाया, तो लारी भाड़ा चुकाया है, हमसे कैश गया है, लारी भाड़ा खर्च है, ओके, नुकसान है तो इसलिए उधार करेंगे और रोकड़ में चुकाया है तो रोकड़ खाते जमा, संपत्ति के खाने में लिखेंगे, जाए तो जमा, ओके। नेक्स्ट है 200 का माल आग में जल गया, तो आग से जला माल नुकसान है तो उधार में लिखेंगे आग से जल गया और खरीद खाते जमा, ओके। नेक्स्ट है 500 रुपये कमीशन मिले, रोकड़ आया है, आए तो उधार, तो संपत्ति हो गई इसलिए संपत्ति खाने में रोकड़ खाते उधार, ओके, आए तो उधार। और उपज खर्च खाते में क्योंकि हमें लाभ हुआ है, कमीशन आई है तो हमें लाभ हुआ है, रोकड़ आई है, आए तो कमीशन खाते जमा। नेक्स्ट है 2000 सैलरी के दिए तो रोकड़ गई है, ओके, रोकड़ संपत्ति है तो सैलरी हमारा खर्च है, ओके, तो खर्च हमेशा उधार के खाने में लिखा जाता है और सैलरी रोकड़ में दी है तो जाए तो जमा, तो हमारा जो रोकड़ खाते जमा हो जाएगा, ओके।